नमस्कार साथियों, 316 EF जो इंग्लिश का पेपर 2022 में हुआ है, इसके सेक्शन सी में ग्रामर के अंतर्गत जो आपका फर्स्ट वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन से क्वेश्चन पूछा है, अनड्यू फेवर अनुचित पक्ष करना, टू प्लेस स्थान के लिए, वंस रिलेटिव्स अपने संबंधी की स्थान के लिए, इन लुक्रेटिव यानी कि लाभप्रद पोस्ट्स पोस्ट के लिए is called उसे क्या कहते हैं। तो इसके लिए आपको बताना है कास्टिज्म, दोस्तों इसका मतलब होता है जातिवाद, इंडिविजुअलिज्म इसका मतलब होता है व्यक्तिवाद, सेकुलरिज्म इसका मतलब होता है धर्मनिरपेक्ष। तो आपका सही आंसर होगा नेपोलिज्म। इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है भाई भतीजावाद। इसके साथ साथ मोस्ट इंपोर्टेंट और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हम शो करेंगे। तो देखिए पहला इंपॉर्टेंट आपका है one word substitution, a person एक व्यक्ति, हु डज नॉट बिलीव जो विश्वास नहीं करता है, in the existence of God ईश्वर के अस्तित्व में, उसे हम कहते हैं एथिस्ट यानी कि नास्तिक। 2023 में यहाँ से क्वेश्चन बना है, अगर डज नॉट की जगह पर आपको कह दे कि बिलीव्स, एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास करता है उसे कहते हैं थीस्ट यानी कि आस्तिक। ए हटा देंगे, ए का मतलब होता है नॉट। पहला वर्ड क्लियर हुआ होगा। उसके बाद अगला अच्छा इंपॉर्टेंट वर्ड है आपके लिए गवर्नमेंट बाय वन पर्सन, एक ही व्यक्ति के द्वारा किए जाने वाला शासन, उसे कहते हैं ऑटोक्रेसी। क्या कहते हैं? ऑटोक्रेसी। अगला इंपॉर्टेंट वर्ड है a life history of a man, एक व्यक्ति का जीवन इतिहास, रिटन बाय हिमसेल्फ खुद के ही द्वारा लिखा गया, उसे कहते हैं ऑटोबायोग्राफी। ऑटो माने आप जानते हैं सेल्फ होता है, बायो माने जीवन होता है और ग्राफी माने होता है लिखना। तो ऑटोबायोग्राफी यानी कि आत्मकथा। अगर आपको देखने को मिल जाए यह question, a life history of a man written by someone else, क्या दे दिया आपको? समवन, समवन एल्स। अगर समवन एल्स हो तो केवल वह रह जाएगा आपका बायोग्राफी यानी कि जीवनी। अच्छे से क्लियर हुए होंगे, अच्छे वर्ड हैं ये। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट आपके लिए वन वर्ड बन सकता है गवर्नमेंट बाय द नोबल्स, श्रेष्ठ लोगों की सरकार, जिसे कहते हैं अरिस्टोक्रेसी। क्या कहते हैं? अरिस्टोक्रेसी। या नीचे और भी देख सकते हैं आप। अगला इंपॉर्टेंट वर्ड है आपका question, the absence of governance यानी कि सरकार की अनुपस्थिति इन अ कंट्री, एक देश में, उसे कहते हैं एनार्की। क्या कहते हैं? एनार्की यानी कि अराजकता। आगे देखिए अच्छे दो एक वर्ड और हैं, एन असेंबली ऑफ लिसनर्स, श्रोताओं की या श्रोताओं की एक भीड़, जिसे आप कहते हैं ऑडियंस। क्या कहते हैं? ऑडियंस। अगला इंपॉर्टेंट वर्ड है आपका अ लवर ऑफ बुक्स, यानी कि पुस्तक प्रेमी, इसे कहते हैं बिब्लियोफाइल। क्या कहते हैं? बिब्लियोफाइल। और अंतिम है आज के लिए आपका गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स, यानी कि अधिकारियों की सरकार, उसे कहते हैं ब्यूरोक्रेसी। क्या कहते हैं? ब्यूरोक्रेसी।